नमस्कार, मैं आपका अपना सुमित प्रताप सिंह आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करता हूं इंडिया के number one agriculture property sale YouTube channel R S properties India पर। जैसा कि आप जानते हैं, यहाँ हम प्रत्येक प्रकार की प्रॉपर्टी को खरीदने का और सेल कराने का काम बखूबी करते हैं। तो आपके पास संपूर्ण भारत में कहीं भी किसी भी प्रकार की कोई भी प्रॉपर्टी है जिसे आप सेल करना चाहते हैं तो स्क्रीन पर दिख रहे मोबाइल नंबर पर सीधे आर एस प्रॉपर्टी से कॉन्टैक्ट कर सकते हैं और अपनी प्रॉपर्टी को जल्द से जल्द सेल करा सकते हैं। हमारे पास संपूर्ण भारत की सबसे सस्ती ज़मीनें हैं जो कि किसी अन्य व्यक्ति के पास नहीं है। पूर्ण भारत में अगर आप सस्ती ज़मीन चाहते हैं तो अब तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्द से जल्द हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि बहुत सारी ज़मीनें हैं जो आपके हाथ से निकल सकती हैं। तो जल्द से जल्द चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और आगे बढ़ते हैं वीडियो में।
सामने स्क्रीन पर आपको एक प्रॉपर्टी नज़र आ रही होगी। फाइनली आपकी जैसी रिक्वायरमेंट थी बिल्कुल उसी टाइप की प्रॉपर्टी हमने अरेंज की है और जिसका रेट जो है वो बेहद ही कम रेट पर आपको यहाँ प्रॉपर्टी मिल रही है। इतनी कम कीमत की ज़मीनें नॉर्मली आसानी से नहीं मिलती हैं और काफ़ी सारी मेहनत करनी पड़ती है तब जाकर अरेंज हो पाती हैं आप लोगों के लिए ये शानदार ज़मीनें। तो आज की जो प्रॉपर्टी है वो काफ़ी अच्छी लोकेशन से हमने अरेंज की है और सबसे पहले प्रॉपर्टी का जो लोकेशन है वो हम आपको बताना चाहेंगे। ये है ज़मीन आपकी राजस्थान के डिस्ट्रिक्ट झालावाड़ में और झालावाड़ से जो ज़मीन की कुल दूरी है वो है सत्तर किलोमीटर की। इसके बाद अगर हम बात करते हैं प्रॉपर्टी की तो ये है मनोहर थाना, इसका तहसील लगता है जो ज़मीन से लगभग दस से बारह किलोमीटर की दूरी पर रहेगा। और इसके बाद अगर हम आगे बात करते हैं प्रॉपर्टी की तो टोटल ज़मीन जो है वो लगभग पाँच हज़ार एकड़ के आसपास ज़मीन आपको यहाँ मिल जाती है। और आगे बात करते हैं, ज़मीन जो है वो कोटा से जो कुल दूरी रखती है लगभग 110 किलोमीटर की दूरी पर आपको ज़मीन मिल जाती है। अगर हम कीमत की बात करें तो वो आपको यहाँ मिल जाती है लगभग दो लाख रुपए प्रति एक एकड़, जिसमें आपको ज़मीन से लगा हुआ रोड मिल जाता है। लगभग दो रोड मिल जाते हैं, जो आपका एक मेन रोड लिंक रोड रहेगा और दूसरा आपका यहाँ पर दोनों देखा जाए तो आपके पीएम रोड रहेंगे, लेकिन रोडों की जो चौड़ाई है वो काफ़ी ज़्यादा है। 20 से 25 फुट चौड़े रोड आपको मिल जाते हैं इस प्रॉपर्टी पर और जो कि आपका एट लाइन हाईवे से जाकर लगभग आठ से दस किलोमीटर की दूरी पर आ मिल जाते हैं इस प्रॉपर्टी से। बात करते हैं ज़मीन जो है वो देखिए आपकी लगभग पाँच सौ ऑनर्स की ज़मीन रहेगी, पाँच सौ मालिक हैं इस ज़मीन के और लगभग सभी जनरल कैटेगरी से हैं। तो ज़मीन को ख़रीदने में कोई परेशानी आपको फेस नहीं करनी है और आप इस ज़मीन के जो टुकड़े हैं उसको देखा जाए तो लगभग 300 एकड़ के आसपास से लेकर ज़्यादा से ज़्यादा कितना बड़ा भी टुकड़ा ले सकते हैं।
ज़मीन की अगर हम बात करते हैं तो देखिए यहाँ पर जो ज़मीन है वो लगभग आपको तीन से चार किलोमीटर का फ्रंट मिल जाता है प्रॉपर्टी का। और जिस पर अगर हम फसलों की बात करें तो सिर्फ बरसात के मौसम में ही फसलें की जा सकती हैं। बाकी की देखिए हम आपको दिखाना चाहेंगे वीडियो में, ये हमने जो तीन वीडियोस आपको दिखाए हैं, तीनों वीडियोस में एक आ, सबसे पहला वीडियो आपका बरसात का है, दूसरा सर्दी के मौसम का है और तीसरा गर्मियों के मौसम का है। ये वीडियो जो आप स्क्रीन पर देख पा रहे हैं। तो ज़मीन पर पानी की जो उपलब्धता है वो लगभग 700 700 फीट का वाटर लेवल है प्रॉपर्टी का, लाइट की यहाँ पर कनेक्टिविटी है और लगभग 40 किलोमीटर की दूरी पर मैन पावर प्लांट है, जिससे कि आप पावर हाउस जो रहेगा वो आपको काफ़ी नज़दीक लगभग 40 किलोमीटर की दूरी पर है। और बात करें इसकी तो देखिए यहाँ फसलें जो हैं वो सिर्फ आपकी बरसात में ही की जा सकती हैं। नॉर्मली अगर वाटर लेवल को देखा जाए तो 700 फीट का है, तो पानी में थोड़ी सी दिक्कत रहेगी इस ज़मीन को लेकर। बात करते हैं ज़मीन को बेचने का कारण, तो वो एक मेन कारण पैसों की आवश्यकता ही रहेगा। बाकी की ज़मीन जो है वो आबादी क्षेत्र से लगभग तीन से चार किलोमीटर की दूरी पर है। अगर हम बात करते हैं बस स्टैंड की तो ये मनोहर रहेगा, मनोहर थाना ज़मीन से कुल 10 किलोमीटर की दूरी पर। और रेलवे स्टेशन की बात करें तो ये रहेगा झालावाड़, भूमि से कुल 70 किलोमीटर की दूरी पर। धार्मिक विशेष की बात की जाए तो नाइन्टी परसेंट नब्बे प्रतिशत आबादी जो है वो हिंदू रहेगी यहाँ पर। और जाति विशेष में देखा जाए तो ब्राह्मण, मीणा, ठाकुर, गुजर और बंजारा जैसे लोग यहाँ पर निवास करते हैं। प्रॉपर्टी जो है वो काफ़ी अच्छी लोकेशन पर है, काफ़ी कम कीमत पर आपको यहाँ मिल रही है और जो टुकड़ा है वो लगभग आपका पाँच हज़ार एकड़ का है। तो जो भी व्यक्ति इंटरेस्टेड हो इतने बड़े टुकड़े की प्रॉपर्टी को परचेज़ करने के लिए सीधे कांटेक्ट कर सकते हैं आर एस प्रॉपर्टीज़ से और ख़रीद सकते हैं इस शानदार ज़मीन को। तो वीडियो कैसा लगा कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। देखिए बहुत ज़्यादा मेहनत लगती है आप लोगों के लिए ज़मीन अरेंज कराने में और सपोर्ट आपका जो है वो ना के बराबर आता है, लेकिन चलिए कोई दिक्कत नहीं है, आप अपना कर्म करिए और हमारा कर्म है कि हम आपके लिए ज़मीन अरेंज करें, तो वो हम मेहनत करेंगे आप लोगों के लिए, चाहे हमें किसी भी एरिया से क्यों ना प्रॉपर्टी अरेंज करनी हो। तो आज के लिए बस इतना ही। वीडियो पसंद आए तो लाइक कर दीजिए, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलते हैं आपसे बेहद जल्द एक और नए वीडियो में। जी राधे कृष्णा।